हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Uttarakhand Gk Very Easy Tricks में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे परमार राजवंश के पार्ट 19 के बारे में। इससे पहले मैं परमार राजवंश का पार्ट 18 प्रद्युम्न शाह तक कंप्लीट करवा चुका हूं। तो दोस्तों गोरखाओं को हम बीच में स्किप कर रहे हैं, गोरखाओं को हम परमार राजवंश कंप्लीट करने के बाद में पढ़ेंगे। लेकिन आज हम यहाँ पे परमार राजवंश के पचपनवें राजा महाराजा सुदर्शन शाह के बारे में बात करेंगे, जिनका टाइम पीरियड था 1815 से अठारह तक। तो इनसे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बनते हैं वह मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो आप इन पॉइंटों को नोट करते हुए चलिएगा। आपको पता चल गया होगा कि पेपर काफ़ी डीप आ रहा है और नोट्स अच्छी तरीके से तैयार करने पड़ेंगे। और साथ ही साथ वीडियो के लास्ट में आपसे कुछ प्रश्न पूछूंगा जो कि वीडियो से रिलेटेड होंगे, जो मैं वीडियो में आपको बता चुका हूँ। आप लोगों को उसके आंसर कमेंट बॉक्स में देने हैं और सभी लोग कमेंट बॉक्स में देने की कोशिश करें, क्योंकि मैं पढ़ाया हुआ ही पूछूंगा तो आप लोगों का रिविजन होगा। आप लोग देखिएगा कि आपने कितना सीखा है। और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर ले और उसके बगल में जो बेल आइकन की की बनी जा रही है उसे भी प्रेस करें ताकि हमारे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको कंटिन्यूसली मिलते रहें। और Chand rajwans, उत्तराखंड का आदि ऐतिहासिक काल, प्राग ऐतिहासिक काल और भी बहुत सारी वीडियोज़ मैं डिटेल में बना चुका हूँ, उनको भी आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ देख लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अब देखिए दोस्तों, 1804 में क्या हुआ था, खुड़बुड़ा का युद्ध हुआ था, तो हमारे प्रद्युम्न शाह की मृत्यु हो गई थी। तो प्रद्युम्न शाह के जो छोटे भाई थे दोस्तों, उनको गोरखा क्या थे अपने साथ, उनके छोटे भाई प्रीतम शाह थे, उनको गोरखा अपने साथ बंदी बनाकर नेपाल ले गए, ठीक है। और जो उनके पुत्र थे सुदर्शन शाह, प्रद्युम्न शाह की मृत्यु के बाद वह गोरखाओं ने गढ़वाल पे अधिकार कर लिया था, तो वो कनखल ज्वालापुर में आकर रहने लगे। यही लिखा गया है यहाँ पे पॉइंट में। तो पूछा जा सकता है प्रश्न कि प्रद्युम्न खुड़बुड़ा के युद्ध के बाद सुदर्शन शाह कहाँ रहने लगे, तो एक कनखल यानी कि कनखल यानी कि कनखल को हरिद्वार कहा जाता है, आपको पता ही होगा। तो कनखल में एक जगह होती है ज्वालापुर, हरिद्वार नामक रह जगह पर रहकर ये राज करने लगे, ठीक है। उसके पश्चात दोस्तों कुछ इतिहासकारों ने कहा है कि ये दिल्ली गए थे, कुछ इतिहासकारों ने कहा कि 1809 से 1811 तक ये बरेली में भी रहे तथा जहां इनकी मुलाकात जो थी एक कैप्टन हेयर हंग हियरसी के साथ हुई, ठीक है। ये एक एंग्लो इंडियन इंसान थे, अंग्रेजों के साथ इनकी मुलाकात हुई और इन, इनके साथ इनके संबंध अच्छे बन गए थे। किसके साथ? कैप्टन हेयर हंग हियरसी के साथ इनके संबंध अच्छे बन गए थे। इन्हीं के हाथों इन्होंने क्या किया, देहरादून का परगना एवं चंदी तीन हज़ार पाँच रुपये में बेच दी। और ये वैली ऑफ दून पुस्तक के अकॉर्डिंग ए आर गिल ने कहा है दोस्तों कि सुदर्शन शाह अपने राज्य को पुनः प्राप्त करना चाहता था, इसी कारण उसने कैप्टन हेयर हंग हियरसी नामक एंग्लो इंडियन से मुलाकात की तथा उसके साथ संबंध अच्छे बनाए और अपने राज्य को वापस लेने के लिए देहरादून का परगना एवं चंदी तीन हज़ार पाँच रुपये में बेच दिया। लेकिन कुछ इतिहासकारों ने इसका खंडन किया है क्योंकि देहरादून का परगना एवं चंदी काफ़ी तीन हज़ार पाँच रुपये में बेचने लायक नहीं था, उसकी कॉस्ट काफ़ी थी, इसलिए यह चीज़ थोड़ा सा असंगत ही लगती है। उसके बाद दोस्तों प्रद्युम्न शाह ने अपने राज्य को पुनः प्राप्त करने हेतु अंग्रेजों से मदद ली, कंपनी सरकार से सहायता प्राप्त कर सुदर्शन शाह फतेहगढ़ भी गया, ठीक है। सुदर्शन शाह फतेहगढ़ भी गया और अंग्रेज गोरखा युद्ध की घोषणा होने पर फतेहगढ़ से उसे देहरादून भी भेजा गया, मतलब बीच में फतेहगढ़ गया। तो दोस्तों सुदर्शन शाह ने अंग्रेजों से मदद मांगी, किसकी हेल्प से मांगी थी?
कैप्टन हेयर हंग हियरसी की हेल्प से मांगी थी, ठीक है। तो सुदर्शन शाह ने कहा था यार कि उनके बीच में कुछ संधि हुई होगी, मतलब नॉर्मली उसने कहा कि हमें अपना राज्य वापस दिला दो, गोरखाओं के खिलाफ युद्ध लड़ दो। तो अंग्रेजों ने कहा चलो ठीक है भाई हम लड़ देते हैं, ठीक है। तो उसी बीच में क्या हुआ दोस्तों, अंग्रेजों ने गोरखाओं के साथ युद्ध किए, ठीक है। तो अठारह सौ चौदह में चौदह में युद्ध हुआ था, किसके मध्य हुआ था? अंग्रेजों के मध्य और गोरखाओं के मध्य, जिसे हम कहते हैं खलंगा का युद्ध, ठीक है। एग्जाम में पूछा गया खलंगा का युद्ध। तो अठारह सौ चौदह में हुआ, किसके किसके मध्य हुआ? ब्रिटिश सरकार और नेपाल, मतलब ईस्ट इंडिया ब्रिटिश सरकार की ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाल सरकार के बीच हुआ था खलंगा का युद्ध, यानी कि गोरखों और अंग्रेजों के बीच में हुआ था अठारह सौ चौदह में, जिसमें जेलेप्सी ने क्या किया था, अंग्रेज अंग्रेजों का नेतृत्व किया था और अंग्रेज लोग इस युद्ध में जीत गए थे। इसी के पश्चात दोस्तों अठारह सौ पंद्रह में संगौली की संधि हुई थी। कब हुई थी? अट्ठाईस नवंबर अठारह सौ पंद्रह को संगौली की संधि हुई थी। कहाँ? चंपारण बिहार में। तो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है, ये एक डेमो है दोस्तों कि उसके बाद क्या क्या हुआ। तो प्रद्युम्न शाह तो जो हमारे सुदर्शन शाह है वो हमें अठारह सौ पंद्रह के बाद पढ़ने हैं, ये हम गोरखा काल और अंग्रेजों काल में कवर अप करेंगे, लेकिन अभी मैंने यहाँ पे आपको डिटेल एक थोड़ा सा सेंस के लिए दे रखा है, ठीक है। तो इसी बीच में क्या हुआ दोस्तों, खलंगा का युद्ध अठारह सौ चौदह जिसमें अंग्रेज लोग जीत गए, ठीक है। उसी के तहत अट्ठाईस नवंबर अठारह सौ पंद्रह को संगौली में, संगौली यानी कि चंपारण बिहार में एक स्थान पड़ता है, वहाँ पर संगौली की संधि हुई, जिसके तहत क्या हुआ, गोरखाओं ने भारत से जाना ही स्वीकारा, ठीक है। और एट लास्ट ये संधि स्वीकारी कब गई, तो अठारह सौ सोलह में स्वीकारी गई। तो संधि हुई थी दोस्तों अठारह सौ पंद्रह में और नेपाल सरकार ने इसे स्वीकारा, यानी कि गोरखाओं की सरकार ने इसे स्वीकारा अठारह सौ सोलह में। कहाँ हुई थी? चंपारण बिहार में। तो यह पॉइंट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों सुदर्शन शाह ने इसी बीच में उनके दो विवाह थे, उनकी आठ रानियाँ थी और उन्हें दो विवाह किए थे। एक तो क्या था जम्मू के राजा करमचंद की राजकुमारी के साथ और दूसरा क्या था सिरमौर के राजा हमारे कर्म प्रकाश की राजकुमारी के साथ। तो दोनों विवाह इनके हरिद्वार में हुए थे, ठीक है। अठारह सौ पंद्रह में दोस्तों जब संगौली की संधि के पश्चात कर्नल निकल, निकोलस और कर्नल गार्नर ने कुमाऊं अल्मोड़ा को जीता और जनरल आक्टरलोनी ने मलाव का किला जीता, यानी कि गढ़वाल और कुमाऊं दोनों पर अंग्रेजों ने शासन कर लिया। तो दोस्तों एट लास्ट वन गोरखा शासन का अंत हुआ। कुमाऊं में इन्होंने पच्चीस वर्ष तक शासन किया, ठीक है, सत्रह सौ नब्बे से अठारह सौ पंद्रह तक, और गढ़वाल में इन्होंने ग्यारह वर्ष तक शासन किया अठारह सौ चार से अठारह सौ पंद्रह तक। और अठारह सौ पंद्रह में ही कर्नल निकोलस और कर्नल गार्डनर ने कुमाऊं के अल्मोड़ा क्षेत्र को जीता और जनरल ऑक्टरलोनी ने मलाव का किला जीता, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद क्या हुआ कि अठारह सौ पंद्रह में चलो संगौली की संधि हो गई, तो अब क्या हुआ, हड़प नीति। अंग्रेजों का एक काम था दोस्तों, वह क्या करते करना चाहते थे, कुमाऊं या गढ़वाल में शासन करना चाहते थे, तो इसलिए उन्होंने सुदर्शन शाह को एक मोहरे की तरह प्रयोग किया था। सुदर्शन शाह उनसे मदद मांगने गया, उसमें उन्होंने मदद करने के लिए स्वीकारा, लेकिन उस टाइम पे कोई संधि नहीं हुई थी। लेकिन उसके पश्चात क्या हुआ, एक हड़प नीति के तहत, ठीक है, आप याद करिएगा, हड़प नीति के तहत उन्होंने क्या किया कि युद्ध में हुई क्षति के लिए सुदर्शन शाह से पाँच लाख रुपये की डिमांड करी, ठीक है। अब यार सुदर्शन शाह के पास पाँच लाख कहाँ से आएंगे, वो तो वैसे ही बेचारा उसके पास ना राज्य था ना कुछ था, तो पाँच लाख रुपए उसके पास थे नहीं। तो उसके तहत दोस्तों कुछ शर्तें तैयार की गई, एक अस्थायी सनद बनाई गई। क्या कहते हैं, एक अस्थायी सनद, यानी कि जो हमारी राज्य को चलाने के लिए एक सनद सनद बनाई गई, जिसके तहत क्या हुआ, सुदर्शन शाह को एक लिमिटेड क्षेत्र ही दिया गया, ठीक है, एक लिमिटेड क्षेत्र दिया गया। सुदर्शन शाह से कहा भाई तुमने युद्ध की व्यय क्षति व्यय तो तुमने दिया नहीं है, तो आधा गढ़वाल तुम ले लो, आधा गढ़वाल हम ले लेते हैं। तो अंग्रेजों ने इस तरह पूरे आधे गढ़वाल पर अपना क्या कर दिया, राज्य कर लिया, ठीक है। और और जो हमारे सुदर्शन शाह थे उनको खाली टिहरी रियासत नाम की एक रियासत दे दी, जिसका क्षेत्र था अलकनंदा एवं नंदा एवं मंदाकिनी का पश्चिमी भाग, ठीक है, वह भी रवाणी और दून परगने को छोड़कर। तो इनको अलकनंदा और नंदा मंदाकिनी नदी का पश्चिमी भाग टिहरी रियासत के रूप में दे दिया, बाकी जो भी भाग था उसे उन्होंने ब्रिटिश गढ़वाल के अंतर्गत रख लिया। और साथ ही साथ अस्थायी सनद में कुछ बहुत ही विशेष पॉइंट रखे गए थे कि तुम राजा के अंग्रेजों के हमेशा साथ दोगे, उनका उनको जब भी तुम्हारी नीड होगी तुम हमेशा उनका साथ दोगे। और साथ ही साथ और भी बहुत सारे पॉइंट थे यार कि जैसे कि आप श्रीनगर पे राज्य नहीं करना राज नहीं कर सकते हो। और सुदर्शन शाह अपनी जो पुरानी राजधानी श्रीनगर को प्राप्त करना चाहता था, लेकिन अंग्रेजों ने श्रीनगर, दून परगना और जो जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, जगहें थी, उन्होंने अपने पास रख ली। और राजा जो सुदर्शन शाह थे उनको एक छोटी से क्षेत्र दे दिया, अलकनंदा एवं मंदाकिनी नदी का पश्चिमी भाग, ठीक है। आगे हम इसके बारे में बात करेंगे। और जो दूसरा भाग था अंग्रेजों के अधीन ब्रिटिश गढ़वाल कहलाया, जिसके अठारह सौ पंद्रह से लेकर अठारह सौ चौबीस सैंतालीस तक पैंतालीस कमिश चौबीस कमिश्नर हुए, जो कि हम आगे बात करेंगे, ठीक है। अंग्रेजों के अधीन जो अठारह सौ पंद्रह के बाद भाग था, चौबीस कमिश्नर या चौबीस गवर्नर हुए यहाँ पर। उसी के बाद दोस्तों कुमाऊं कमिश्नरी और गढ़वाल कमिश्नरी नाम की दो कमिश्नरी का गठन किया गया और फलस्वरूप यहाँ पे शासन चलता रहा, ठीक है। और इसी के तहत अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में गढ़वाल जिले का भी निर्माण किया गया। तो यार ये चीज़ें तो हम आगे बढ़ेंगे ना, तो अभी हमें मेन चीज़ पे बात करनी है कि अब सुदर्शन शाह के बारे में रियल फैक्ट स्टार्ट होंगे। अब दोस्तों यहाँ से शुरू होता है हमारा इंपॉर्टेंट सुदर्शन शाह, ठीक है। अब देखिए सुदर्शन शाह परमार राजवंश के कौन से राजा थे, पचपनवें राजा थे। अभी हाल ही में एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। टिहरी रियासत के कौन से राजा थे, टिहरी रियासत के फर्स्ट राजा थे, ठीक है, क्योंकि टिहरी रियासत तो इन्होंने ही बनाई थी ना, इससे पहले तो प्रद्युम्न शाह तक श्रीनगर में विराज करते थे। गणराज्य का पुनर्संस्थापक किसे कहा जाता है, सुदर्शन शाह को कहा जाता है। गणराज्य का संस्थापक किसे कहा जाता है, कमेंट बॉक्स में। गणराज्य का वास्तविक संस्थापक संस्थापक किसे कहा जाता है, कमेंट बॉक्स में बताओ यार, मैंने आपको बहुत बार बता चुका है, ठीक है। अब क्या हुआ दोस्तों, सुदर्शन शाह को गढ़वाल का एक छोटा भाग ही प्राप्त हुआ, जो कि मैंने आपको बता दिया। कहाँ बताया, टिहरी में भिलंगना नदी के तट पर उनको एक छोटा सा राज्य अलकनंदा का दक्षिणी, अलकनंदा और मंदाकिनी नदी का दक्षिणी भाग उनको प्राप्त हुआ। तो यार चलो सुदर्शन शाह ने कहा चलो अपना राज्य तो प्राप्त हुआ, तो वह खुशी खुशी वहाँ रहने लगा, ठीक है। तो जिसकी पुष्टि क्या हुई थी दोस्तों, चार मार्च अठारह सौ पंद्रह की अस्थायी सनद के द्वारा हुई थी, ठीक है। अस्थायी सनद में कुछ पॉइंट रखे गए थे, जिसमें अभी मैं आपको बताऊंगा, आप लोगों को मैं दिखाई देता हूँ वो पॉइंट क्या क्या थे। दोस्तों ये थे वो कुछ पॉइंट की जो सनद में रखे गए थे कि गढ़वाल राज्य का बंटवारा हुआ, बंटवारा किया जाएगा, ठीक है, और बोई परगना और ब्रिटिश सरकार के अंतर्गत रहेगी, श्रीनगर राजा को श्रीनगर में रहने नहीं दिया जाएगा, यदि राजा श्रीनगर में रहना चाहता है तो अलकनंदा के पश्चिम में स्थित प्रदेश को उसे नहीं दिया जाएगा।
ठीक है। और साथ ही साथ यदि राजा इन शर्तों को स्वीकार न करे तो उन्हें अलकनंदा के पश्चिमी भाग को प्रस्तावित राज्य की व्यवस्था दे दी जाएगी। और सनद में कुछ निम्न पॉइंट भी देने गए कि ब्रिटिश सरकार की मदद करेगा। तो यार ये चीज़ें थी, तो यहाँ पर ये ये पॉइंट थे, इसके तहत क्या हुआ था, उन्होंने अस्थायी सनद तैयार की थी। तो ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट बन सकता है अस्थायी सनद से रिलेटेड। अब दोस्तों अब बात आती है कि जो अस्थायी सनद थी वह सुदर्शन शाह को दी किसने थी, तो विलियम फ्रेजर ने अस्थायी सनद दी थी सुदर्शन शाह को। कब? 4 मार्च 1815 के तहत सुदर्शन शाह को एक लिमिटेड राज्य दिया गया, अस्थायी सनद दी गई थी 4 मार्च 1815। किसने दी थी? विलियम फ्रेजर ने सनद दी थी। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और टिहरी में दोस्तों भिलंगना नदी के तट पर सेमल के मैदान पर सुदर्शन शाह का राजतिलक किया गया। तो यहाँ से भी पॉइंट बन सकता है कि हमारा सनद कब दी गई, किसके द्वारा दी गई, मतलब टिहरी गढ़वाल सुदर्शन शाह को सनद किसके द्वारा दी गई, विलियम फ्रेजर के द्वारा। कब? 4 मार्च 1815 को दी गई। और इनका जो राजतिलक हुआ कहाँ किया गया? टिहरी में भिलंगना नदी के तट पर सेमल के मैदान पर सुदर्शन शाह का राजतिलक किया गया। राजतिलक कि, किसने किया दोस्तों? जो सुदर्शन शाह का राजगुरु थे, राजगुरु नौटियाल ने उनका राजतिलक किया था। तो सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। तो राजतिलक हुआ तो उन्होंने अपनी राजधानी कहाँ बनाई दोस्तों? टिहरी में बनाई। अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पंद्रह को सुदर्शन शाह ने अपनी राजधानी टिहरी में स्थापित की और टिहरी राज्य स्थापना दिवस पर ही टिहरी में रेस्टोरेशन डे मनाया जाने लगा उस दिन के बाद ही। तो और रेस्टोरेशन डे कब मनाया जाता है? 28 दिसंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? टिहरी में 28 दिसंबर 1815 को टिहरी राजधानी स्थापना के कारण, ठीक है। और इनका जो क्षेत्र था दोस्तों वो था अलकनंदा नदी के पश्चिम के मिलने वाली भागीरथी तथा भिलंगना नदी के संगम पर टिहरी नामक स्थान पर इन्होंने अपनी राजधानी बनाई, जिन्हें हम वर्तमान में गणेश प्रयाग, पुरानी टिहरी या जहाँ पर टिहरी डैम है उस नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अब दोस्तों क्या हुआ कि यार अब इसने भवन तो बना दिया, राजधानी तो बना दी, लेकिन इसके पास कुछ भवन नहीं थे, मतलब नॉर्मली छोटी छोटी झोपड़ियाँ थी, एक दो भवन थे। इसके सारे जो भी कर्मचारी थे या राजकाज वाले थे सारे भवनों में रहते नहीं थे, झोपड़ियों में रहते थे। तो इसी बीच क्या हुआ दोस्तों, 6 फरवरी 1820 ईस्वी को ब्रिटिश पर्यटक मूरक्राफ्ट टिहरी पहुंचा, ठीक है। कौन? मूरक्राफ्ट। तो इसने यार इसने यहाँ के आर्थिक स्थिति देखी तो इसने यार सुदर्शन शाह को सजेस्ट किया कि भाई तुम महल बना लो, ये कर लो, थोड़ी सी मदद मैं तुम्हें कर दूंगा, क्योंकि मूरक्राफ्ट सुदर्शन शाह से काफ़ी प्रभावी हुआ। सुदर्शन शाह को मूरक्राफ्ट काफ़ी तारीफ करते हैं, उनके आगे हम बताएंगे। तो एग्जाम में प्रश्न ऐसे भी पूछा सकता है कि मूरक्राफ्ट टिहरी कब आया, तो 6 फरवरी 1820 को आया। इन्होंने उनकी प्रशंसा भी की। किसके कार्यकाल में मूरक्राफ्ट टिहरी आया, तो सुदर्शन शाह के, ठीक है। मूरक्राफ्ट कौन था? एक ब्रिटिश पर्यटक था। तो ये डायरेक्टली 3 पॉइंट है दोस्तों। यार अब मूरक्राफ्ट ने इसे सजेस्ट किया तो फिर क्या हुआ, सुदर्शन शाह जी ने एक त्रिखंडी राजभवन का निर्माण स्टार्ट करना शुरू किया, ठीक है, जिन्हें हम जानते हैं वर्तमान में पुराना दरबार नाम से। तो पुराना दरबार का निर्माण किसने किया, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, किसने किया? सुदर्शन शाह ने किया। कब किया? 1848 में इसका निर्माण प्रारंभ किया गया और 30 वर्षों तक इसका निर्माण कार्य चलता रहा, ठीक है। और प्रताप शाह के कार्यकाल तक यहाँ पवार नरेशों का निवास स्थल भी बना रहा। लेकिन जब 1880 के टाइम पे कीर्ति शाह आए, जब हम आगे बताएंगे वीडियो में आपको, तो कीर्ति शाह ने पुराना दरबार छोड़कर एक नया दरबार बनाया 1880-81 में। किसने बनाया? कीर्ति शाह ने। डायरेक्टली सुदर्शन शाह ने अपने राजकाज को रखने के लिए एक पुराना दरबार टिहरी में नया मतलब पुराना दरबार नाम से एक भवन राजभवन बनाया, जिसका निर्माण अठारह सौ अड़तालीस से प्रारंभ किया। तीस वर्ष तक उसका निर्माण करता रहा। लेकिन और इसकी इसी के अंतर्गत दोस्तों बड़े बड़े महल बनाए गए, गैलरीज बनाई गई, साथ ही महल के साथ साथ छोटे छोटे वो भी बनाए गए और लोगों के रहने के लिए, सेनाओं के रहने के लिए टुकड़ियाँ। तो ये चीज़ें यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, पुराना दरबार का निर्माण और नया दरबार का निर्माण, तो आप ये नोट करते हुए चलिएगा, ठीक है। अब आती है बात टिहरी राज्य की सीमा क्या क्या थी, तो अलकनंदा और मंदाकिनी का पश्चिमी भाग, हिमाचल के छोटे बड़े राज्य पूर्व की ओर रुद्रप्रयाग से लेकर मुनि की रेती तक अलकनंदा नदी द्वारा सीमा निर्धारण किया गया, यानी कि अलकनंदा और मंदाकिनी का पश्चिमी भाग मेन रूप से हमारा टिहरी रियासत के अंतर्गत आता था। साथ ही साथ पूर्व में रुद्रप्रयाग से लेकर मुनि की रेती तक का भाग अलकनंदा नदी मतलब अलकनंदा नदी के द्वारा इनका सीमा निर्धारण किया गया और रवाई तथा दून परगने को छोड़कर बाकी सारा भाग टिहरी राज्य में दे दिया गया, दक्षिणवर्ती भाग। तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। अब दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था खुड़बुड़ा के युद्ध के बाद जो प्रद्युम्न शाह के छोटे भाई थे कुंवर प्रीतम शाह, उनको नेपाल सरकार ने बंदी बना दिया। तो फिर 1817 में दोस्तों नेपाल से उनका पुनः आगमन हुआ और 1836 में निसंतान उनकी मृत्यु हो गई। तो गार्डनर ई गार्डनर साहब के प्रयास के द्वारा यार सुदर्शन शाह ने उनसे रिक्वेस्ट की कि मेरे चचा प्रीतम शाह नेपाल में बंदी हैं, आप उनको छुड़वा के ला दीजिए। तो यार गार्डनर ने कहा चलो ठीक है। तो वो नेपाल में उन्होंने एक प्रस्ताव भेजा जिसके तहत प्रीतम शाह को छोड़ दिया गया, ठीक है। और प्रीतम शाह का विवाह भी दोस्तों नेपाल सरकार ने ही कराया था, लेकिन एट लास्ट में अठारह सौ छत्तीस में इनकी निसंतान मृत्यु हुई। तो डायरेक्टली एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि प्रीतम शाह का नेपाल से पुनरागमन कब हुआ, अठारह सौ सत्रह, किसके सहयोग से, ई गार्डनर के सहयोग से। लेकिन दोस्तों आप टिहरी राज्य सुदर्शन शाह ने प्राप्त तो कर लिया, लेकिन इनके सामने दो प्रमुख समस्याएं थी। एक समस्या तो थी दोस्तों कि सकलाना के माफीदार शिवराम सकलानी, और दूसरी इनकी समस्या थी रवाई के गोविंद सिंह बिष्ट। हुआ ऐसा था दोस्तों, जब 1815 में गोरखों से युद्ध हुए थे तो सकलाना के माफीदार शिवराम सकलानी और रवाई के गोविंद सिंह बिष्ट ने किया क्या था, अंग्रेजों की काफ़ी मदद करी थी। तो जब अस्थायी सनद बनाई गई तो अस्थायी सनद में इन लोगों को एक स्वतंत्र राज्य दे दिया गया। लेकिन इन लोगों ने क्या किया कि सकलाना के माफीदार और रवाई के गोविंद सिंह बिष्ट ये क्या सोचने लगे कि यार राजा हम ही हैं, तो जो जो भी हमारे सुदर्शन शाह थे उनकी सभी चीज़ों का ये अपोज करते थे राज्य में, मतलब। तो इसी बीच में दोस्तों क्या हुआ, टिहरी राज्य में प्रथम जन आंदोलन हुआ। तो ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि टिहरी राज्य में प्रथम जन आंदोलन कब हुआ, 1835 में सकलाना के माफीदार शिवराम सकलानी ने जो थे अपने राजकाज तो अपनी क्रूरता बढ़ा दी थी, इस पक्ष में यह प्रथम जन आंदोलन हुआ था। कब, 1835 में, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। और 4 जुलाई 1835 को दोस्तों सकलाना एवं रवाई मुआफीदारों के लिए एक महत्वपूर्ण हमारा निर्णय लिया गया, जिसमें कहा गया कि अगर कोई भी टिहरी रियासत के खिलाफ जाता है तो टिहरी के राजा जो भी नियम बनाएंगे उसका उनको पालन करना पड़ेगा। तो उसके पश्चात दोस्तों यह ब्रिटिश सरकार के द्वारा एक नियम बनाया गया 4 जुलाई 1835 को, जिसके पश्चात क्या हुआ, हमारे सुदर्शन शाह के राज्य की जो भी कुछ समस्याएं थी वो कुछ हद तक सॉल्व आउट हुई। तो ये पॉइंट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बनता है कि पहला जन आंदोलन का वो 1835 में, और इन ये जो माफीदार शिवराम सकलानी और गोविंद सिंह बिष्ट से निपटने के लिए क्या किया इन्होंने, एक नियम बनाया ब्रिटिश सरकार ने, जिसके तहत क्या हुआ था, इनको राजा के नियमों का पालन करना पड़ेगा। अगर ये राजा के नियमों का पालन नहीं करते हैं तो इनका जो भी इनको विशेष जागीरें दी गई थी ना, वह समाप्त हो सकती हैं, ऐसा कहा गया ब्रिटिश सरकार के द्वारा। और दोस्तों सुदर्शन शाह के कार्यकाल में राज्य के विकास, कल्याण एवं जन उत्पीड़न शोषण को रोकने, समाप्त करने की पूरी कोशिश की गई तथा सुदर्शन शाह ने <clears throat> सुदर्शन शाह को मूरक्राफ्ट ने कार्यशील एवं बुद्धिमान व्यक्ति बताया। तो मूरक्राफ्ट के बारे में मैंने आपको बताया था, मूरक्राफ्ट क्या था, सुदर्शन शाह से काफ़ी प्रभावित था, सुदर्शन शाह की काफ़ी मदद भी करी थी। और आया कब था, छः फरवरी 1820 को टिहरी आया था, ठीक है। तो उसने सुदर्शन शाह को क्या कहा था दोस्तों, कार्यशील एवं बुद्धिमान व्यक्ति बताया था, ठीक है। इसी बीच में दोस्तों बाड़ाहाट प्रशस्तियों में उसके दान मान गार कानूनी की प्रशंसा करते हुए सुदर्शन शाह को कलाविदों का शिरोमणि कहा गया है। कलाविदों का शिरोमणि किसे बताया गया है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सो सुदर्शन शाह को कलाविदों का शिरोमणि बताया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट। किसमें बताया गया है, बाड़ाहाट प्रशस्तियों में। मूरक्राफ्ट ने मूरक्राफ्ट ने क्या कहा है सुदर्शन शाह को कार्यशील एवं बुद्धिमान व्यक्ति। और लगभग लगभग सभी राजाओं ने, सभी जो भी हमारे इतिहासकार थे, उन्होंने सुदर्शन शाह की काफ़ी तारीफ करी है, maularaam को छोड़कर। अजब राम ने दोस्तों क्या बताया है हमारे सुदर्शन शाह को, दाता ज्ञाता सूरमा बताया है। भजन राय कवि ने क्या बताया है, दृढ़ वचन वाला बताया है। भक्त दर्शन ने दोस्तों सुदर्शन शाह को योग्य एवं प्रजात्मक शासक बताया है। शिव प्रसाद डबराल ने विपत्ति से ना घबराने और संपत्ति पर ना इतराने वाला राजा बताया। मतलब इन सभी जो भी हमारे इतिहासकार थे उन्होंने सुदर्शन शाह की काफ़ी प्रशंसा की है। किसी ने कलाविदों का शिरोमणि बताया, किसी ने दाता ज्ञाता सूरमा बताया, किसी ने दृढ़ वचन वाला कहा, किसी ने योग्य एवं प्रजावत्सल शासक कहा, किसी ने विपत्ति में ना घबराने वाला तथा संपत्ति पर ना इतराने वाला राजा बताया। अब इसी से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों यहाँ पे कि ये सुदर्शन शाह धार्मिक, विद्या प्रेमी, कला प्रेमी, कवि, संस्कृति तथा हिंदी के ज्ञाता थे। काफ़ी इंपॉर्टेंट है सुदर्शन शाह का एक राजा ही नहीं थे, इसी के साथ साथ एक धार्मिक व्यक्ति थे, विद्या प्रेमी थे, साहित्य प्रेमी थे, कवि थे, संस्कृत तथा हिंदी के अच्छे ज्ञाता भी थे। सभासार ग्रंथ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किसके द्वारा लिखा गया था, सुदर्शन शाह के द्वारा। कितने खंड है सभासार ग्रंथ में, सात खंड हैं इस ग्रंथ के। और जो सुदर्शन शाह थे ना दोस्तों, ये अपनी जितनी भी रचनाएं करते थे ये कवि सूरत के नाम से करते थे। तो सभासार में सुदर्शन शाह ने खुद को क्या कहा था, सूरत कवि कहा था। तो इंपॉर्टेंट है, सभासार ग्रंथ के रचनाकार कौन है, सूरत कवि या सुदर्शन शाह। सुदर्शन शाह ने जितनी भी रचनाएं करते थे सूरत कवि नाम से करते थे। और कितने ग्रंथ है सुदर्शन शाह की जो सभासार ग्रंथ है उसमें सात खंड हैं, ठीक है, इस ग्रंथ के। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है यार, विद्या प्रेमी भी थे, कला प्रेमी भी थे, कवि भी थे, ठीक है, और संस्कृति तथा हिंदी के अच्छे ज्ञाता भी थे। इनके राजकाज में काफ़ी लोग भी आए थे यार, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नोट करते हुए चलना इनको भी।
अब थोड़ा सा सुदर्शन शाह के शासन प्रशासन के बारे में जान लेते हैं कि सुदर्शन शाह के समय में भी दोस्तों जो हमारे पुराने पद थे ना परमार राजवंश के, जैसे वजीर, दीवान, धर्माध्यक्ष, कमाना, सयाना, कामदार आदि पूर्ववत ही बने रहे। मतलब दोस्तों जब हमारा परमार खत्म हो जाएगा ना उसके बाद मैं सब बताऊंगा यार आपको ये प्रशासन शासन, ठीक है। तो ये जो पद थे ये पुराने की तरह बने रहे। सुदर्शन शाह ने बस एक चीज़ काफ़ी अच्छी करी कि इसने भूमि कर यानी कि जो टैक्स होता है लैंड टैक्स में एक बट्टा आठ अन्नादि के रूप में तथा सात बट्टा आठ भाग नगद आदि के रूप में लेना शुरू कर दिया। तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि भूमि कर को किस परमार वंशी शासक ने भूमि कर से एक बट्टा आठ भाग अन्नादि के रूप में तथा सात बट्टा आठ भाग नगद राशि के रूप में लिया, तो लिया था सुदर्शन शाह ने, ठीक है, राज्य को मतलब बढ़ावा देने के लिए। क्योंकि यार दोस्तों ऐसा हुआ गोरखाओं ने यहाँ पर ग्यारह वर्ष तक शासन किया, बारह वर्षों तक लगभग लगभग, तो उन्होंने यहाँ पे ना तो कुछ खेती करी ना कुछ किया ना कुछ किया, खाली ये क्षेत्र मतलब बंजर पड़ गया ना। तो उसी के बेस पे जो सुदर्शन शाह थे इनके सामने काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम थी यार कि अपने राज्य का विकास करना है। साथ ही साथ जो गोरखाओं के टाइम पे कुछ लोग यहाँ से पलायन कर गए थे गोरखाओं से उत्पीड़न से, तो उन्हें भी इसने वापस लाया, मतलब देहरादून आदि क्षेत्रों में चले गए थे तो उन्हें भी इसको वापस बुलाना था, अपने राज्य को विकसित करना था। उसी के तहत इसने दोस्तों काफ़ी कोशिशें की, इसी कारण इस राजा की काफ़ी तारीफें की जाती हैं, ठीक है। तो सुदर्शन शाह ने एट लास्ट वन एक हिसाब से काफ़ी अच्छे राजा माने जाते हैं अपने राज्य को पुनः प्राप्त करने के लिए। गढ़ राज्य का पुनः संस्थापक भी इसी कारण इन्हें कहा जाता है। तो दोस्तों इसी के साथ साथ शिवराम सकलानी को इन्होंने छह गांव खासपट्टी के तथा गुरु गोविंद सिंह बिष्ट को तीन गांव तथा गुरु राम राय मंदिर हेतु छह गांव जागीर में दिए थे, क्योंकि राजा ही समस्त भूमि का स्वामी होता था। परमार राजवंश में मैंने आपको पहले बताया था, चंद में भी राजा ही समस्त भूमि का स्वामी होता था, वही चीज़ परमार राजवंश के टाइम पर पीरियड पर भी थी। तो इसी के तहत दोस्तों जब हमने थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि सकलाना के माफीदार शिवराम सकलानी और रवाई के गोविंद सिंह बिष्ट से इसे बड़ी समस्याएं थी, तो बाद में एक नियम पारित किया गया था। उस नियम के तहत क्या चार जुलाई अठारह सौ पैंतीस को उसके तहत क्या गया, शिवराम सकलानी को छः गांव दिए गए, गोविंद सिंह बिष्ट को तीन गांव दिए गए। तो इसी के तहत उनसे कहा गया कि भाई तुम्हारा क्षेत्र इतना ही है, तुम कहीं और नहीं आ सकते हो, ठीक है। और साथ ही साथ गुरु राम राय मंदिर देहरादून बताया था, गुरु राम राय किसके टाइम पीरियड पे आए थे कमेंट बॉक्स में बताओ यार। गुरु राम राय मंदिर छः गाँव जागीर में दिए थे, क्योंकि राजा ही समस्त भूमि का सर्वोपरि मालिक होता था। और साथ ही साथ दोस्तों जागीरों से मतलब है हमारा रौत, मुआफी, वृत्ति आदि नामों से ये जागीरें जानी जाती थी। जागीरें यानी कि गांव या धन या कुछ भी, ठीक है। और ब्रिटिश गढ़वाल के समान दीवानी तथा उच्च न्यायालय की स्थापना भी हमारा किसने करवाई थी, सुदर्शन शाह ने कराई थी। इंपॉर्टेंट है पॉइंट, ब्रिटिश गढ़वाल के समान दीवानी तथा उच्च न्यायालय की स्थापना किस परमार शासक ने कराई थी, सुदर्शन शाह ने कराई थी, ठीक है। अब दोस्तों क्या हुआ यार अठारह सौ सत्तावन में क्या हुआ था हमें पता है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी। इसमें के भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में ब्रिटिश सरकार की सहायता करी थी किसने, सुदर्शन शाह ने। इसी कारण उत्तराखंड में यह स्वतंत्रता संग्राम काफ़ी फेमस नहीं रहा यार, क्यों खासकर तो गढ़वाल में तो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई उसका कुछ इफेक्ट ही नहीं पड़ा। कुमाऊं में चलो हमारे कालू सिंह मेहरा जी ने क्रांतिवीर संगठन तो बनाया, लेकिन गढ़वाल में कुछ नहीं हुआ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में। क्यों? क्योंकि हमारा जो सुदर्शन शाह थे वह अंग्रेजों से क्या थे, काफ़ी मतलब घनिष्ठता थी उनकी अंग्रेजों के साथ, उन्होंने अंग्रेजों के साथ काफ़ी मदद करी। तो यही इस पॉइंट में लिखा गया है कि अठारह सौ सत्तावन के भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में ब्रिटिश सरकार की सहायता करी थी किसने, कमी हमारा सुदर्शन शाह ने, जिससे इन्होंने इन्होंने क्या किया था दोस्तों, उनकी सहायता के लिए यार अपने जो महल थे ना, अपने महलों में अंग्रेजों को रुकवाया, उन्हें खिलाया पिलाया, साथ ही साथ जो इनकी महलों की जनता थी उनको झोपड़ियों में रहने के लिए भेजा। इससे प्रसन्न होकर दोस्तों ब्रिटिश सरकार ने खुश होकर सुदर्शन शाह को बिजनौर जनपद क्षेत्र के रूप में देना चाहा, लेकिन यार सुदर्शन शाह बिजनौर को ना लेके पौड़ी मतलब श्रीनगर और दून को लेना चाहते थे। इसी चक्कर में, इसी बीच में लेने लेने के चक्कर में लास्ट में उनकी मृत्यु हो गई। कब? छः जून अठारह सौ उनसठ ईस्वी को। तो अठारह सौ सत्तावन अब सुदर्शन शाह की आठ रानियां थी और दो विवाह हुए थे। और कुछ इतिहासकार मानते हैं कि सुदर्शन शाह के बाद शेर सिंह सिंहासन पर बैठा, कुछ मानते हैं भवानी शाह बैठा। ये हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे कैसे बैठा। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट कुछ जो आगे एग्जाम से पूछे जाते हैं सुदर्शन शाह से रिलेटेड। बाड़ाहाट मंदिर का जीर्णोद्धार किसने कराया था? सुदर्शन शाह ने कराया था। इंपॉर्टेंट पॉइंट, बाड़ाहाट मंदिर के साथ साथ कुछ अदर मंदिरों का भी इसने जीर्णोद्धार कराया था। साथ ही साथ बद्री विशाल पर सुदर्शन शाह की अपार श्रद्धा थी तथा प्रजा सुदर्शन शाह को बोलांदा बद्रीनाथ मानती थी। काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, प्रजा किस परमारवंशी शासक को बोलांदा बद्रीनाथ मानती थी? वो मानती थी दोस्तों किसको? सुदर्शन शाह को, ठीक है। और maularaam और सॉरी ये maularaam नहीं होगा यहाँ पे, सुदर्शन शाह, ठीक है। सुदर्शन शाह दोस्तों कला प्रेमी भी थे, कवि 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 विद्या प्रेमी, साहित्य प्रेमी और संस्कृति हिंदी के ज्ञाता के साथ साथ यह कला प्रेमी भी थे। इन्होंने क्या किया था, अपने टाइम पीरियड पे maularaam, चैतू माणकू नामक चित्रकारों को भी संरक्षण दिया था, यानी कि इनके राज दरबार में maularaam, चैतू माणकू को भी संरक्षण था। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जाम में पूछा था कि चैतू एवं माणकू को किस परमारवंशी शासक ने संरक्षण दिया था, तो सुदर्शन शाह ने। अब बात करते हैं इनके शासन के टाइम पे कुछ जो मेन पॉइंट थे यार उनके बारे में, ठीक है। सुदर्शन शाह का राजकवि कौन था दोस्तों? हरिदत्त शर्मा, ठीक है, धर्माध्यक्ष भी कहा जाता है, संस्कृत ग्रंथों का रचनाकार था ये, ठीक है। इसी के साथ साथ काफ़ी और लोग भी थे। सुदर्शन जो सुदर्शनोदय काव्य किसके द्वारा लिखा गया है? ये कुमुदानंद ने लिखा है, ठीक है, कुमुदानंद ने लिखा है सुदर्शो सुदर्शनोदय काव्य, ठीक है। और इनके राजकवि और धर्माध्यक्ष कौन थे? हरिदत्त शर्मा, जिसको संस्कृत ग्रंथों का रचयिता भी बताया गया है। और दोस्तों सुदर्शन शाह के बारे में सुनकर कुमाऊं से गोविंद गुमानी पंत और मनोरथ कुमाऊं से तथा छो मोक्ष मंडल नेपाल से सुदर्शन शाह के राज दरबार में गए थे। तो डायरेक्टली इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ भी बनता है कि सुदर्शन शाह से प्रभावित होकर कुमाऊं से तथा नेपाल से कौन उनके राज दरबार में गया? कुमाऊं से गए थे गुमानी पंत और मनोरथ, और गढ़ नेपाल से कौन आया था दोस्तों? मोक्ष मंडल आए थे, ठीक है। सुदर्शन शाह के राज दरबार में चैतु एवं माणकों को संरक्षण दिया। एक दोस्तों पुस्तक है हमारी सुदर्शन दर्शन कविता, ये जो पुस्तक है ये maularaam के द्वारा लिखी गई है, ठीक है। ये जो कविता है तो इस कविता में इसने राजा को सोम कृपण खसिया नृप कहा तथा राजा की निंदा की गई है, ठीक है। तो सुदर्शन दर्शन कविता किसके द्वारा लिखी गई है? maularaam के द्वारा, जिसमें इन्होंने सुदर्शन शाह की बुराई की है, सुदर्शन शाह को सोम और कृपण खपिया नृत्य कहा है। अब दोस्तों इसका रीजन क्या है? इसका रीजन ये है ना कि हमारा पता है कि maularaam ने गोरखाओं को यहाँ पर यार आक्रमण करने के लिए उकसाया तथा गोरखाओं के राज की maularaam ने काफ़ी तारीफ करी थी। तो इसी कारण क्या हुआ, सुदर्शन शाह यार उससे काफ़ी नाराज़ थे, इसलिए उन्होंने क्या किया, maularaam को ज़्यादा क्या किया, प्रोत्साहन नहीं दिया। maularaam के बारे में मैं वीडियो बना चुका हूँ यार, अभी प्रीवियस एग्जाम में ही एक प्रश्न पूछा गया था maularaam से रिलेटेड, दो प्रश्न दोनों मेरी वीडियो से आए थे, वो देख लीजिए यार, पुराने पार्ट सारे देख लीजिएगा। तो उसी से थोड़ा सा ये नाराज़ था कि यार सुदर्शन शाह इसको उतना अहमियत नहीं देता था जितनी वो चैतू एवं माणकू को देता था, ठीक है। तो इसी पक्ष में ये नाराज़ होकर इसने सुदर्शन शाह की काफ़ी बुराइयाँ कर दी, ठीक है। तो अब ये थी दोस्तों सुदर्शन शाह से रिलेटेड ऑल इंपोर्टेंट जानकारियाँ यार। I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। अब हम बात करते हैं टेस्ट, ठीक है। अब आप लोगों को इन प्रश्नों के अंतर खुद बताने हैं, प्रश्न मैं पढ़ूंगा, आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है आंसर, वीडियो पॉज करके देखते हैं आप लोगों ने कितना सीखा है। अगर ये प्रश्नों के आंसर नहीं आ रहे हैं तो वीडियो पूरा दोबारा देख लीजिएगा यार, ठीक है। पहला प्रश्न, गल राज्य का संस्थापक तथा पुनर्संस्थापक किसे माना जाता है? कमेंट बॉक्स में रिप्लाई दीजिए। दूसरा प्रश्न, जनता किस राज्य राजा को बोलांदा बद्रीनाथ मानती थी? ठीक है, परमार राजवंश में जनता किस राजा को बोलांदा बद्रीनाथ मानती थी? ठीक है। तीसरा प्रश्न, सुदर्शन शाह ने किन किन कवियों को संरक्षण दिया या उनके राजदरबारी कवि कौन कौन से थे? पुराना दरबार तथा नया दरबार का निर्माण किस परमारवंशी शासक द्वारा किया गया तथा कब किया गया और किसने किया? ठीक है। सुदर्शन शाह कौन से नंबर का परमारवंशी शासक था? टिहरी राजवंश के प्रथम शासक कौन था? टिहरी राज्य स्थापना दिवस कब मनाया गया तथा टिहरी राज्य की स्थापना किसने करी? कमेंट बॉक्स में यार सभी लोग आंसर दीजिएगा, तभी कोई फायदा है, ठीक है। मैंने बहुत मेहनत से वीडियो बनाई है। अगला पॉइंट, टिहरी राज्य कौन सी नदी के तट पर स्थित है? इंपॉर्टेंट पॉइंट। सुदर्शन शाह का राज तिलक किसने किया? यह भी इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो इन सभी के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। अगला हमारा नौवां प्रश्न, सुदर्शन दर्शन कविता के लेखक कौन है? आंसर दीजिए। दसवां प्रश्न, चैतू एवं माड़कू कौन थे? आप, आप कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए, वन टू थ्री करके दीजिएगा। बाड़ाहाट देव मंदिरों का जीर्णोद्धार किसने कराया? कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। बारहवां प्रश्न, सोम कृपण खसिया नृप किस राजा को किस ग्रंथ में तथा किसके द्वारा कहा गया? मैंने आपको बताया था सोम कृपण खसिया नृप से इनकी तुलना की गई है, किसकी, किस ग्रंथ में की गई है तथा किसके द्वारा की गई है और किस राजा को कहा गया है, यह भी बताना है, ठीक है। अगला प्रश्न, सुदर्शन शाह का राज तिलक किसने किया? आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। बता चुका हूँ सारे प्रश्न। सुदर्शन शाह के दरबार में कुमाऊं तथा नेपाल से कौन कौन आए थे? कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। अठारह सौ सत्तावन क्रांति के समय पे हमारे गवर्नर जनरल कौन थे? कमेंट बॉक्स में आंसर आंसर दीजिए। गढ़वाल जिले का निर्माण कब किया गया? कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। सत्रहवां प्रश्न, उत्तराखंड में टोटल गवर्नर जनरल की संख्या कितनी है तथा इनका कार्यकाल कब से कब तक था? कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। सुदर्शन शाह को अस्थायी सनद कब तथा किसके द्वारा दी गई थी, सनद दी गई थी, इसके क्या क्या शर्तें थी, सभी कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, क्योंकि जितना आप लिखोगे ना उतना आपका एग्जैक्टली क्लियर होता जाएगा। उन्नीसवां, मूरक्राफ्ट कौन था तथा टिहरी कब पहुंचा था? कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। सभासार ग्रंथ के रचनाकार कौन थे तथा सभासार ग्रंथ को कितने खंडों में लिखा गया है? कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। इक्कीसवां प्रश्न, कवि सूरत का पूरा नाम क्या था? कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। बाईसवां प्रश्न, कलाविदो शिरोमणि किसे कहा गया है परमार राजवंश पर? कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। टिहरी का पहला राजा कौन था? कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। साथ ही साथ दाता ज्ञाता सूरमा किसे कहा गया है, यह भी आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देने हैं। तो यार कमेंट बॉक्स में आंसर देने की पूरी कोशिश कीजिएगा। वीडियो पसंद आती है तो शेयर भी जरूर करें, लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। So thank you, thanks for watching video, see you next time.